प्यारे बच्चो, ब्लड का कलर रेड होता है, we all know that, लेकिन हमारे लिए और डीटेल में समझना भी important है, कि ब्लड आखिर है क्या, और क्यों ये हमारी बॉड़ी के लिए बहुत important है, आईए सबसे पहले समझते हैं, ब्लड होता क्या है, ब्लड चार component से बनता है, red blood cell, RBC, white blood cells, WBC, platelets, एंड प्लाज्मा जो की एक light yellow color का liquid होता है, इस plasma liquid में ही बाकी के तीनों components, RBC, WBC, and platelets immersed रहते हैं, और पूरी body में circulate होते हैं, red blood cells का color red होता है, because of red pigment hemoglobin inside them, red blood cell में present इस hemoglobin का काम होता है, oxygen को lung से पूरी body में transport करना, और carbon dioxide को body के हर पार्ट से lungs तक लेके जाना, RBC शेप में circular होता है, ये bone marrow में बनता है, और एक cell हर चार महिने में खतम हो जाता है, red blood cells के पास कोई nucleus भी नहीं होता है, बच्चों अब बात करते हैं white blood cells की, ये हमारी body के soldiers हैं, जो infection से fight करते हैं, और हमारी body को disease से बचाते हैं, ये हमारी body में antibodies बनाते हैं, जो disease causing germs के attack से हमें बचाते हैं, हर white blood cell में एक nucleus होता है, और ये irregular shape के होते हैं, अब बात करते हैं platelets की, platelets भी bone marrow में ही बनती हैं, और ये special cells हैं, जो हमें चोट लगने पर, या कट लगने पर हो रहे blood loss को रोखते हैं, by clotting the blood, clot मतलब blood को wound के around ठिक कर देता है, ताकि एक semi solid layer बन जाए, और further bleeding ना हो, तो ये थे बच्चों blood के सभी components, क्या आता है, सबसे पहली बात, blood lung से oxygen को पूरी body तक, और पूरी body से carbon dioxide को lungs तक पहुँचाता है, दूसरी बात, blood digested food को, small intestine से body के सभी parts तक पहुँचाता है, तीसरा, blood waste products, जैसे urea को liver से kidney तक पहुँचाता है, ताकि ये excrete होकर urine में निकल जाए, चौथा, blood हमें harmful germ से भी protect करता है, और blood हमारे body temperature को भी regulate करता है, तो कुल मिला कर, blood has a lot of value to our existence, जल और blood दोनों ही जीवन है, और बच्चो इस तरह, आई होप ये वीडियो आपके लिए helpful रहा, और आपको blood के बारे में काफी कुछ जानने को मिला, तक्यू बच्चो पर वाचिं इस वीडियो,